दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Cleanth Brooks की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट essay language of paradox के ऊपर बात करेंगे। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट एसे है लिटरेरी क्रिटिसिज्म में, और मैं सिंपल तरीके से इस एसे का एनालिसिस आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन प्रेस करके ऑल क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's begin. दोस्तों, ये जो एसे है the language Of Paradox, इस एसे में दोस्तों Cleanth Brooks ने पैराडॉक्स का इम्पोर्टेंस बताया है पोएट्री में, कि एक पोएट्री में, एक पोएम में किस तरह से पैराडॉक्स बहुत ही इम्पोर्टेंट लिटरेरी डिवाइस होता है। पैराडॉक्स के बिना जो पोएट्री है वो ब्यूटीफुल या फिर सिग्निफिकेंट नहीं हो सकता। उनके हिसाब से एक पोएट अपनी पोएट्री में बहुत सारे रीजन से पैराडॉक्स को यूज़ करते हैं। पैराडॉक्स यूज़ करके पोएट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पोएट्री में ऐड करते हैं। पैराडॉक्स ऑपोजिट्स एंड कॉन्ट्राडिक्टरी को यूनाइट करता है, और जितने भी फेमस पोएट्री है, जितने भी फेमस पोएम हैं, उनमें पोएट्री का लैंग्वेज को दिखा, देखा जा सकता है, क्योंकि विदाउट पैराडॉक्स पोएट्री सिग्निफिकेंट नहीं हो सकता। उसके बाद दोस्तों Cleanth Brooks ये बोलते हैं कि जो पोएट्री का लैंग्वेज है वही पैराडॉक्स का लैंग्वेज है। पैराडॉक्स के बिना पोएट्री सिग्निफिकेंट नहीं हो सकता। उसके बाद वो कुछ पोएम्स का एग्जांपल देते हैं, जैसे कि Cleanth Brooks ये कहते हैं कि जो विलियम वर्ड्सवर्थ है उन्होंने अपने पोएम्स में ज़्यादा पैराडॉक्स तो यूज़ नहीं किया है, लेकिन फिर भी उनका कुछ पोएम्स है जो पैराडॉक्स के लिए ही फेमस है। जैसे कि Cleanth Brooks William Wordsworth का एक पोएम के बारे में बोलते हैं जिसका नाम है कंपोज अपॉन वेस्टमिंस्टर ब्रिज। ये दोस्तों जो पोएम है कंपोज अपॉन वेस्टमिंस्टर ब्रिज, इसमें इतना कोई सिग्निफिकेंट रोल नहीं है, उतना सिग्निफिकेंट इमेज, लिटरेरी डिवाइसेस नहीं है, लेकिन फिर भी ये पोएम फेमस है क्योंकि पैराडॉक्स की वजह से। वर्ड्सवर्थ ने हालांकि पैराडॉक्स को इतना यूज़ नहीं किया है, लेकिन ये जो उनका पोएम है कंपोज अपॉन वेस्टमिंस्टर ब्रिज, इसलिए फेमस है क्योंकि इसमें वर्ड्सवर्थ ने पैराडॉक्स को यूज़ किया है। अगर वो पैराडॉक्स को इस पोएम में यूज़ ना करते तो ये पोएम इतना फेमस नहीं होता, क्योंकि इस पोएम में लिटरेरी डिवाइसेस, इमेज, सिंबल्स कोई सिग्निफिकेंट रोल नहीं है, इसमें सिर्फ पैराडॉक्स का ही सिग्निफिकेंट रोल है। उसके बाद तो वो जॉन डन के एक पोएम की ओर बात करते हैं, कैनोनाइजेशन। Cleanth Brooks ये बोलते हैं कि जो जॉन डन का जो पोएम है कैनोनाइजेशन, इसमें भी पैराडॉक्स का एक बहुत बड़ा रोल है। ये जो पोएम है ये एक Christian sainthood and modern man का पैरोडी है। हालांकि इस पोएम में जॉन डन ने पैराडॉक्स को उतना सीरियसली लिया नहीं है, लेकिन फिर भी इस पोएम का सक्सेस के पीछे इस पोएम में जो पैराडॉक्स यूज़ किया गया है उसका बहुत ही बड़ा रोल है।
इसके अलावा भी जो विलियम ब्लेक है उनके पोएम में भी हम पैराडॉक्स को देख सकते हैं। अलेक्जेंडर पोप के पोएम में भी हम पैराडॉक्स को देख सकते हैं। यहाँ तक कि जो न्यू क्लासिकल जो पोएट है वो भी अपने पोएम में पैराडॉक्स को यूज़ करते थे। तो इन शॉर्ट क्लिंथ ब्रुक्स ने इस ऐसे में पैराडॉक्स की इंपॉर्टेंस के ऊपर बात किया कि किस तरह से एक पोएट्री में, एक पोएम में पैराडॉक्स का इम्पोर्टेंट है और अगर कोई पोएट अपने पोएम में, पोएट्री में पैराडॉक्स को यूज़ करता है तभी उस पोएम का जो हिडन मीनिंग है, जो एग्जैक्ट मीनिंग है वो ऑडियंस के सामने शो होता है। तो इसी तरह क्लिंथ ब्रुक्स ने इस पैसे में पैराडॉक्स का इम्पोर्टेंस को बताया है। तो thank you so much दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ वीडियो सबके लिए हेल्पफुल होगा दोस्तों। गुड बाय, अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए।